जैश्री सितराम अलग-अलग ग्रमे लगने कुड़ी के अलग-अलग भाव में होंगे तो अपने कैसे फल देंगे और अपनी महादशा में कैसे फल देंगे इस बारे में हम चर्चा कर रहे हैं और यह जो अब यह सीरीज चल रहा है यह शुक्रदेव का सीरीज है शुक्रदेव लगने कुड़ी के पांच वे भाव में होंगे तो अपनी महादशा में वो कैसे फल देंगे पांच वावा इसे कहते हैं पता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ तरस ग्यारा पाद अच्छा अब शुक्रदेव की सात्वी दृष्टी भी होती है अब यह समझें कि पाच्वा भाव क्या होता है तो इसी के साथ साथ यह बुद्धी का इस्थान भी है कि इसी के साथ साथ यह अंस अंतरन गें मतलब जो अचानक से लाव होतें न है है अचानक लाव कैसे होते हैं कि अचानक लाव शेयर मार्केट में कहीं पैसा लगाया था और अचानक पता चला कि आप में लगा करके रखा था एक लाग और अचानक से देड़ लाग हो गया या अचानक से दो लाग हो गया अचानक से डबल हो गया कई लोग लॉट्री में जीतते हैं लॉट्री अचानक से निकलती है ना लॉट्री में निकले कई बार अचानक से यसा लगता है कि पहले तो भूमी कोई कोई जमीन है आपकी पैतरक संपती कुछ है तो वहाँ पर उससा कोई खास दाम नहीं था वहाँ से कोई national highway निकल रहा है, वो national highway पारित हुआ है अभी तो, केवल पारित हुआ है, उसको sign की है केवल minister ने, और वो उस जगे कीमत अचानक बढ़ गई, रातो रात बढ़ गई, तो इस प्रकार अचानक के जो लाव होते हैं उनको भी पंचमिस्तान से देखा जाता है, ठ आपके आपका लाव, प्रतिष्ठा का लाव, आए का लाव, इंकम का लाव, पहली बात, दूसरी बात, इलेवन्थ हूस का मतलब होता है, जो आपके आसपास के लोग हैं, मतलब आपका परिवार में, लेकिन आपके दोस्त हो सकते हैं, दूर के रिष्टदार हो सकते हैं, आपका एक सरकल हो सकता, एक समाज हो सकता है, कोई आपका एक क्लब होगा, किसी क्लब में आप जाते होंगे, जीम के कोई फ्रेंड्स होंगे आपके, जो आसपास की लोग है, उनको बोलते है, उनको 11th house से यहाँ पर देखा जाता है, छोटी-मोटी बिमाईयों का भावी 11th house क कहते हैं, अब दिखिए, मैं हमेशा यह बात समझाते रहता हूं कि कोई भी ग्रह किसी भाव में अकेला नहीं होता है, वो किसी ने किसी नंबर के साथ होता है, वो नंबर राशियां होती है, और उस राशी का भी बहुत बढ़ा परता है, या आप इसको इस तरह से भी कह सक आँगा, जैसा भी तक समझाते आया हूं, अच्छा, उसके भी पहले आप एक बार जानिए कि यदि आप एक basic astrologer बनना चाहते हैं, यदि आप अपनी कुंडली खुद पढ़ना चाहते हैं, सिखना चाहते हैं, तो आपको जाना है YouTube चैनल VS Astrology, यदि इस वीडियो को YouTube पर द वहां तक भी वीडियो आज की तारीक में एड हुए हैं, वहां तक भी आपने कतारबद तरीके से देख लिया और सिख लिया तो आप एक basic astrologer बन जाएंगे, बागी फिर वीडियो तो एड होते ही रहते हैं, तो फिर सिखते ही रहे हैं, सिखने का कोई time limit तो है नहीं, मैं ज जिखा सकता हूं, क्योंकि मैं जिखता रहूंगा, जो नहीं सिखता हूंगा, तो आते हैं हम, मुख्य इस बात पर कि शुक्र महाराज, लेंग फुर्ली के पंचन इस्थान में एक नंबर के साथ होंगे, तो कैसे फ़र देंगे, यहां एक नंबर होगा, तो यहां क्या हमें यह जानना बहुत, इस भाव में कौन सा नंबर यह जानना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि उस लगन की कुंडली हो जाएगी, नौ नंबर मतलब धनुराशी, धनुराशी के स्वामी, गुरु महाराज, तो हम यह नौ नंबर की कुंडली होगे, अच्छा, इस तर एक इस taki कि यह जानना भी जरूरी ही, कि दो नंबर गहां है और सात नंबर होगे, व्य्रशेब राशी के स्वामी शुक्र होते हैं तो कि यहां पर दो नंबर ग Marshak striking उन भाव खेश्वामी शुक्र हो जाएगे. बाइफिर नंबर चेंज होते जाएंगे तो अलग-अलग भाओं के स्वामी भी शुक्र भाराज होते जाएंगे चले तो शुरू करें एक नंबर के साथ यहां पर शुक्र माराज के बहुत खराल फल देखने को मिलेंगे जब भी शुक्र की दशा चलेगी भनु लगए तो मारकेश की दशा चलेगी और हेल्थ इसको क्या कहते हैं आपके बिमारिया खास तोर पर पंचक इस्थान चटवा इस्थान पेट और पेट के निचला या कमर का इस्थान होता है हें कमर के निच्श करिस्थान तो इस प्रकार के रोग भी पैदा हो जाते हैंने छांद की नूइसरा प Maar जाए पागल संजहा लगे हैं ज्यादा ज्यादा सवीटमर भी जो है वाओ मेटा खाना भी सुगर डाइवटिक्यक्षा ुमु पाड़ा इन सब्सक्राइब नहीं होता है कहीं शेयर मार्केट में या बिजनस में या लॉट्री में अपना भाग्या अजमाना चाहिद उसमें लाग नहीं हो पाता है भाग के साथ नहीं देता है हेल्ठ इश्यूज कुछ नहीं लगे रहते हैं बिजनस ऐसा विक्ति करेंगे सकता है नौकरी करने के सब्सक्राइब नमबर और मंगल देव कर नमदर मेश राशी और शुक्र जो है प्रैम मतलब अपोसित जन्र की बैटमें करना हो उपाइब करने चलिए उपाये वी एस डॉस्त्व इकलर सभी ग्राऊं के सटीक उपाएं पर गोल जयाना और उनकूल वहां पर शुक्रदे़का विडियो आपको मैलेगा लीए मिलेगा शुक्रदेव का विडियो पूरा लिए तो थो नमबर के शांत 5 हो क्यों है यहां तीन चार और शी देंगे शुक्र वाराज कि उसकी वज़ेए इंपने बुद्धी अपने कर्म का निर्माण करता है साधिसाध मकरगण की कुली है मकर लगण मतलब शहनी महाराची कुली है तो बहुत अच्छे एंसान कि बुद्धि बहुत शार बारकेट में बहुत लाव होता है बिस्नस करता ड्योंidée इनसान बहुत तुमस्या नहीं है तीन नमबर के साथ तीन चार और छे साथ आठ नौव तरस ज्यारा यहां पर भी बहुत शांदार रफल देने वाले हैं तो एक बहुत अच्छी बात मैं आपको समझाता हूं एक निया मोतर्ज को थे भावत भावम अलब भाव से भाव साथ नमबर का हुआ है कैसे यहां से किनो एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौव आगया नवा नवे भाव का स्वामी खुद से नवे भाव में गठा है बहुत शांदर रिस्तिती हैं बुद्धी भाव है यह भागय भाव है इंसान अपनी बुद्धी सब्ने भागय कर निर्मान कर लेता है या इसको इस प्रगाव भी कह सेटे हैं कि संतान और बहुत मजबुत भागय धर होता है यह भी कहसे शुकर देव सुक्ड़ शुक्ह के स्वामी कंश कि यह प्रतिष्ठा के द्रश्टिकॉर्ण से बहुत अच्छी इस्तिति होता है। तीन के बाद के चार नमबर चार पाच चार ही हो गया तीन दो एक बारह ग्यारह दर्स नौ आठ साथ है। हमें मुक्यधा क्या देखना चाहिए। तो सारी लिए नंबर लेटे है कोई बाद में तो अब यहां पर क्या होगा देखो आख खराफ़ल मिलेंगे बात खराफ़ल मिलेंगे चिंता में बाद शुक्र हो गया तेक्स भाव करें। तो चिंदा तना वेंशनेटी डिप्रेशन ऐसे वेक्ति को बना रहेगा, त्रती भाव मतलब भाग दोड़ के माले बुद्धी भाव में बाटे हैं, बुद्धी भाग दोड़ करती रहेगी मतलब इसको बोलते हैं न अच्छे सक्सिस नहीं हो पाता है, बिसमस करना या कोई शराब या ड्रग या कुछ पान मसाला, टॉबेको, सिग्रेट इस परकर का एडिक्शन में इंसान बहुत जल्दी आ सकता है, या पोसिट जेंडर में इंसान बहुत जल्दी जा सकता है, अच्छा, चोल्टी मटी बिमारिया कुछने कुछ चलती ही रहेंगी और ल आच, चार, तीन, दो, एक, आरह, ग्यारह, ग्यारह, दस, नो, आठ, साथ, अभी क्या होगा, यहाँ पर भी, बतब कुछ मिले जूली स्थिती निकल कर कहाएगी, मैं समझाता हूँ कैसे, मिले जूली कैसे, धन भाव, यह धन भाव कह राता है, लगने मुले अगले का दुश्वरा इस्थान धन का इस्थान होता, धन भावा स्वामी संतान इस्थान पर आखकर के बढ हाँ कुंड़ी मिलान करके शादी होना चाहिए एक शर्त है हाँ लेकिन 100% उनाती होती है पहले संतान के बात में तो यह धन के दरश्टिकॉन से तो बहुत अच्छी बात हो लगती है लेकिन यदि हम संतान की बात नहीं करते हैं कोई पढ़ाई लिखाई कर रहा है तो फिर न क्लडली मिलाड़ी में को पती पत्णी की बुढ़ी देखेगा लड़का है तो लड़की को देख रहा है कि य क्या क्या पत्थिकॉन से जमित पैदा हो जाती है अच classic Kuri paste फिर संदान प्रसम संदान हुई तो उसके बाद बिजनस किया जा सकता है लेकिन उसके अलावा बिजनस के सला में शादी के पहले बिजनस के सला नहीं करता हूं हाँ शादी के बाद में बिजनस किया जा सकता है उसके पहले मैं नौकरी करने की सला करता हूं और नौकरी में उ प्रतिष्ठा भी ऐसे वेक्टी को मिलती है तो इस पढ़ाय लिखा कि द्रश्टी कौन से बहुत अच्छी चीज यह नहीं है लव अफ़ेरा दुछरे उसमें फसने के द्रश्टी कौन से अपोसिट जेंडर में वासना में ज्यादा फसने के द्रश्टी कौन से बहुत अच् पाठ चार तीन दो एक बारा ग्यारा दस नौ आठ साथ है अभी क्या होगा है अभी यहां पर देखें छे नंबर का मतलब होता है कन्या राशी में शुक्र महाराज नीच राशी स्थित हो जाते हैं और हाला कि यहां पर लगनेश है लगनेश के स्वामी है तो लगनेश की दर्शा पंचन स्थार पर लगनेश बैटे हुए तो बहुत अच्छी जाने चाहिए और कई लोग तो यह बोलते कि लगनेश हमेशा शुब होता है लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है लगनेश हमेशा शुब नहीं होता है जिसे पीता होता है तो मैं आग बन करके बूलू कि प कोई भेक करके आ गए कई सारे में ऐसे भी पिता देखे हैं जो शादी हुई बच्चा बच्चा हुआ कई और किसी महिला के चक्कर में आगे इनको छोड़ दिया कहीं और चले गए तो जरूरी नहीं कि पीता हमेशा अच्छी होता है हाँ अधिक तर अच्छे होते हैं सब लगना पड़ा लिखाई में मन न लगना मन गलत दिशाओं में लगना भटकना नीच प्रवत्ती होना और बिजनस नहीं कर सकता ऐसे विक्ति नौकरी करेगा नौकरी करेगा तो उसमें भी कहीं न कहीं कुछ न कुछ प्रब्लम हो हैल्थ इस्व हो इमिल सिस्टम कमजोर हो लाव या प्रतिष्ठा उत्री न में मिले और चिंदा तनाव इंसाइटी के इस्तिति लगी रहे यह इस्तिति यह आपर छे नंबर के साथ होती है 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 कि नीच राशी के होगा है अच्छा साथ नंबर साथ आठ नौ दर्स ग्यारा बारा एक डो तीन अभी क्या होगा कि बहुत शांदर रफल देंगे देखिए साथ नंबर मतला पंचम भाव के स्वामी शुक्र है तो पंचमे शुक्र हो जाते हैं और बुद्ध महाराज की कुंड़ी है हलागी कहीं लोग कहले कि 12 शुक्र है लेगिन मैंने यह हमेश्य सिखाया और समझाया है कि जो त्रिकोन भाव के स्वामी होता है उन्हें 12 श्रष्ट में श्रष्ट होने का दूश नहीं लगता है तो द्वादश शुक्र है जो कि 12 भाव के स्वामी है तो इंसार अपनी पढ़ाई लिगां करने के बाहर चले जाना लेकिन देश से बाहर नहीं बिजाता है तो भी यह सकता है कि आपका जहाऊ-वाँ से mammal और वहां से कहीं तुसरी जगह पर आप जाए और वहां जागर के विद्ध्य Sharjans करें न को यौका अच्छी तरह से विद्ध्य ना को है तो अस प्रकार स्तिति हो करती है। बहुत बहुत अच्छा होता है करने संतान के बनाते कशने संतान बहुत अच्छे रहती है अचानक से लाव हो सकता है ऐसी स्थिती में लॉटरी में बहुत अच्छी इंसां को उन्यती मिलती है और प्रतिष्ठा भी ब्यक्ति मिलती है बहुत अची स्थिती है पड़ा की खाई तो सारे दुर्ष्टिकों से बहुत अची स्थिती है जो यार के ने समझ स्वास भीया चाहिए कि साथ के बाद में आर्ट नमबर आठ नौ दर्स ग्यारा बारा एक दो तीन चार साथ अभी क्या होगा अभी मिला जुला फल मिलेगा तीको घर के लगण की कंडिये चंद्र माहाराज लगन पर अजब लगन भाव के स्वामी है अभी इस कंडिय में डोग शुक्र को मारा किरा ते नहीं कहता हूं मैं संगर कहता हूं अब यहाँ परना मिले जुले चुनुना शुक्रमाराज देंगे, कैसे रिको पहले चुनुन भाव्यस्वाहल के सवाँए है। पते पहले कर फिर सुखे देड़ को मिलेगा उसको storage इसाथ को सुखेश सब्सक्राइब यह इलिए वसको मिलेगा चाहे अपनी पीता से मिलेदा चाहे वह खुद कमाकर के मिलेदा लाब की स्तिति एक रॉबर्लम यह Pin envy कई स्टितियों कि विलासि प्रुवत्ति जाहा हो जते हैं कि सब्सक्राइबर生 long fine नौकरी वेबसाइट प्रफिशन के दर्ष्टिकोंड से कोई दिखकर की बाद नहीं है आठ के बाद में नौ आठ साथ चे पाट चार तीन दो अभी क्या होएगा अभी यहां पर बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं है और 9 नंपर ने दभू राशी गूरु दरुदेव की राशी होती तो गूरु शुक्र के श्त्रु हैं तो श्त्रु की राशी में शुक्र महाराध बैट है पहली बात दुश्री बात त्रती भाव के स्वामी की दिशा चल रही है, तो व्यक्ति बिजनस लॉस जाता है, अचानक से लॉस हो सकता है, शेयर मार्केट के लिए में बिल्कुल भी सलाह नहीं करता हूँ, लॉटरी के लिए सलाह नहीं करता हूँ, जुएं वगेरे में इंस परिशार होना पड़ता है, मेरा जो कली किवा, आट गंटे में जितना प्रतिष्ठा ले लेता है, जितना प्रेजल लेता है, जितना सेवरी लेता है, मुझे वही 12 घंटे काम करना पूर रहा है, तो ऐसी स्थितियां कई बार पैदा हो जाती है, अचा बढ़ा लिखाई मे अच्छी बात में, नौ के बात में, दस, नौ, आट, साथ, चे, पाँच, चार, ती, दो, अभी क्या हो है, बहुत शामदार, बहुत शामदार, अभी तो इदर पहली मैंने का दिया, आपन साथ नंबर आया था, मैंने वह एक बात कही थी भावत भाव नियम की, फिर से बह सब्सक्राइब यह डूमंबर के लिखा हुआ है, दो नंबर लिखा हुआ है, भाव नभात म안े की, जाम बै शुकर, तो शुकर कहां है, पंचमिस्थान में, पंचमिस्थान क्या होता है, यह पंचमिस्थान है, यह अगने, जी अगनी बही guidelines, यह बात में तो यह भाव से तो नवे विस्थां का मलिक, नदे भाव का स्वामी खुद से नवे भाव में आकर के बैठा हुआ है, बहुत शादर रिस्थिती, मतलब इंसान अपनी बुद्धी से, बुद्धी का भाव न, अपनी बुद्धी से अपने भागय का निर्वान कल लेता है, ये बात पकी है, कि संतान होने के बाद भागय में बहुत तेज व्रद्धी होती है, ये बात भी पकी है, आचा, जब भी मैं संतान ये शादी की बात करता हूँ, कुनली मिलान एक शर्त जरूर लगाता हूँ, भागय में तो व्रद्धी हुई संतान के बात में, लेकिन धन भाव के स्वामी संतान पीजरी है किनली भ disappearance मुभी देता हूं कि संतान मैं सां मतलब यह जमीन पर घॉटब बहुत इक indi प्रसम संथान के बाद बहुत मजबूत भागे रहे होता है ऐसे लोगों संथान पैसा करने में देर नहीं करने चाहिए अच्छा चलो संथान की बाद छोड़ देते हैं लेकिन उसके अलावा भी जो है वह बहुत अच्छी स्थिति है पड़ा लिखाई मन लगता है लाब होत अब यह बहुत अच्छी स्थिति है क्यों ऐसा क्यों आता है इसलिए क्यूंकि लगन भावमें साथ नमबर लिखा हो और साथ नमबर के मालिक जो है शुकर मित्र राशी में आकर कर बैठ है पटए है पंचन स्थान पर लगनेश्वद पंचन स्थान में बैटा है लगनेश्वद आकर कर बैठ बैठ hebt अब बुद्धिके इस्थ तो यह जिंता दनाओं के मालिक यदि बुद्धी बहुत है तो नहीं होगा लेकिन इंसान सौम में ज्यादा हो जाता है तो दूसरों पर दया ज्यादा करना परुपकार की भावना ज्यादा होना दूसरों आग की परिशाने को देखकर जल्दी से दुखी हो जाना अग इसको और नेगेटिव तो यह रहिंए न केसे पर सबस्क आरब इनसान आगे पाटा है अचमट में संदर के गोल्डन पिरियड आपके समझे गोल्डन पिरियड होता है 11 नमबर के साथ 11 के बाद में 12 12 11 10 9 8 12 1 2 अब यह क्या होगा देखो बहुत अच्छी इस्तित्य तो नहीं है शुक्र माराज उच्छे राशी के बैटे हैं कई सरे लोग कहेंगे आरे वा जी वा उच्छे राशी के बैट गए साथ उच्छे राशी के बैट गए बहुत शांदार है लेकिन यह शांदार नहीं है बहुत खराब है 12 जवाव के स्वामी की दशा चल रही है और उसकी वजह से वैक्ति जो है वो बहुत जादा विलासी होता है पढ़ाई लिखाय में मन ना लगना कई बार ये जो पत्नी या पती भाव का सौमी बुद्धी स्थान पर बैठा है ना तो जब पढ़ाई बुद्धी वैसे तो आप जिंदगी में हमेशा ही बुद्धी का इस्थामाल हम करते हैं लेकिन इस्पेशली हम कहते हैं कि जो स्टुडेंट्स हैं वो बुद्धी का हर पल पर इस्थामाल करते हैं उनको या दाश्त बुद्धी बहुत हर पल पर जरूरी है उनकि पलपल पर एक्जाम्स होती है तो जब पत्री भाव का मालिक बुद्धी उच्छी का उपर के बैठ जाता है तो ऐसा रिखती जब पढ़ाई कर रहा होता है तो लड़का है तो लड़की में पतनी को देखेगा लड़की है तो लड़की में पतनी को देखेगा फिर अफेर बनेगा फिर अफेर बनेगा फिर जो है शुक्र माराज क्या करते हैं शुक तो बहुत अच्छी स्थी तो यह नहीं होती है तो यहां पर मैं आपको समझाया है कि शुक्रदेरी लगन कुंड़ी के पाँच्वे इस्थान पर होंगे और अलग-अलग लगन की कुंड़ियों में या अलग-अलग में में वह अपनी माधशा में कैसे फल देंगे इस बारे के लिए आज के सुप्राप सीटा चाता हूं जाई श्री सितारा